Mangal Dosh. मंगल दोष से डरे नहीं, पहले पहचाने लक्षण फिर अपनाएं ये ज्योतिष उपाय। मंगल दोष। कुंडली में मंगल दोष या मांगलिक दोष होने से विवाह में देरी होती है या फिर विवाह के बाद कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए विवाह से पहले इन उपायों को कर लेना चाहिए। Mangal Dosh Symptoms and Upay in Hindi. ज्योतिष शास्त्र में मंगल ग्रहों को ग्रहों का सेनापति कहा गया है। इसे उग्र ग्रह माना गया है। कुंडली में मंगल की दशा यदि खराब हो तो इससे मंगल दोष होता है और व्यक्ति को कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कहा जाता है कि मंगल दोष होने से विवाह में काफ़ी परेशानी होती है या देरी होती है। यदि विवाह हो भी जाए तो विवाह के बाद भी वैवाहिक जीवन सुखी नहीं रहता और कई तरह की परेशानियां जीवन में लगी रहती हैं। इसलिए विवाह से पहले ही जान लीजिए क्या कुंडली में मंगल दोष है या नहीं, और यदि मंगल दोष है तो ज्योतिष उपायों की मदद से इसके प्रभाव को कम किया जा सकता है। क्या है मंगल दोष? ज्योतिष के अनुसार किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली में मंगल ग्रह के कुछ निश्चित भाव में होने से मंगल दोष बनता है। मंगल जब किसी व्यक्ति की कुंडली के पहले, चौथे, सातवें, आठवें, बारहवें भाव में बैठा हो तो इससे मांगलिक या मंगल दोष बनता है। मंगल ग्रह की ऐसी स्थिति वैवाहिक जीवन के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। इसके अलावा कुछ ज्योतिष तो मंगल दोष को तीन लग्न, चंद्र, सूर्य और शुक्र से भी देखते हैं। विवाह और वैवाहिक जीवन से जुड़ी परेशानियों से बचने के लिए लड़का या लड़की को मंगल दोष दूर करने के उपायों को जरूर कर लेना चाहिए। मंगल दोष के लक्षण। पहला, जिसकी कुंडली में मंगल दोष होता है उसके विवाह में कई तरह की परेशानियां आती हैं। विवाह में देरी होना, किसी कारण रिश्ता टूट जाना या विवाह के बाद जीवन साथी के साथ अच्छा तालमेल न बैठना, ये सभी मंगल दोष के प्रभाव से आते हैं। दूसरा, यदि किसी की कुंडली के सातवें भाव में मंगल दोष हो तो ऐसे में पति पत्नी के बीच हमेशा मनमुटाव होता रहता है। कभी कभी लड़ाई झगड़े इतने बढ़ जाते हैं कि यह तनाव, टकराव और तलाक का कारण भी बन जाता है। तीसरा, विवाह के अलावा मंगल दोष होने से व्यक्ति कर्ज के बोझ में भी डूबा रहता है या फिर जमीन जायदाद से जुड़ी समस्याएं लगी रहती हैं। चौथा, कुंडली के द्वादश भाव में मंगल दोष होने से वैवाहिक जीवन के साथ ही शारीरिक क्षमताओं में कमी, क्षीण आयु, रोग, द्वेष और कलह कलेश को जन्म देता है। पांचवा, मंगल दोष होने से व्यक्ति का स्वभाव गुस्सैल, क्रोधित, और अहंकारी हो जाता है। छठा, ससुराल पक्ष से रिश्ते खराब होने या बिगड़ने की वजह भी मंगल दोष होता है। मंगल दोष के उपाय। पहला उपाय, मंगल दोष के अशुभ प्रभाव को कम करने के लिए मंगल ग्रह की शांति पूजा करें। दूसरा उपाय, मंगलवार के दिन व्रत रखें और हनुमान मंदिर जाकर बूंदी का प्रसाद बांटें। तीसरा उपाय, मंगलवार के दिन लाल रंग के कपड़े पहनकर पूजा करें और Hanuman ji को सिंदूर चढ़ाएं। चौथा उपाय, मंगलवार के दिन हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ करें। पांचवा उपाय, मंगल ग्रह की शांति के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष या फिर मूंगा रत्न ज्योतिष की सलाह से धारण करें तो शुभ रहेगा। छठा उपाय, घर आए मेहमानों को मिठाई खिलाने से कुंडली में मंगल दोष का प्रभाव कम होता है। सातवां उपाय, कुंडली में मंगल दोष है तो विवाह से पहले नीम का पेड़ लगाएं और तिरालीस दिनों तक कम से कम पेड़ की देखरेख करें, इससे भी मंगल दोष दूर हो जाता है।